अब नरेंद्र मोदी जी इसका उल्टा कर रहे हैं। नरेंद्र मोदी जी गरीबों को लूट रहे हैं। mukhtar ansari अमीरों को लूट के गरीबों का भला करता था, नरेंद्र मोदी जी इसका उल्टा कर रहे हैं और उनकी भाजपा भी। भाजपा क्या कर रही है? भाजपा गरीबों को लूट रही है और आपके बच्चों के हक का पैसा और उनका पेट काट के अंबानी और अडानी का पेट भरने का काम कर रही है। माफिया तो मैं नहीं समझता हूं, क्योंकि माफिया के जनाजे में लाखों करोड़ों की पब्लिक तो आती नहीं है। मसीहा ही थे जो जो उनके जनाजे में इतने सारे लोग पहुंचे, मिट्टी देने के लिए लाखों की संख्या में लोग पहुंचे। लोगों की उम्मीद थी कि एक बार mukhtar ansari को हम आखिरी बार उनका चेहरा देख लें या उनके जो जनाजा है उसको हम कंधा एक बार दे दें। तो बात जब mukhtar ansari की तबीयत खराब होती है तो उनको बांद्रा जेल में क्यों, बांद्रा हॉस्पिटल में क्यों ले जाया जाता है? आप मुझे ये बताइए ना, क्यों उनको लखनऊ नहीं लाया जाता, जबकि लखनऊ बड़े अस्पताल लखनऊ में है, अगर लखनऊ नहीं होता तो फिर दिल्ली लाया जाया जाता है। मैं पूछना चाहता हूं, अगर ब-, बांद्रा के अंदर इतना ही बड़ा अस्पताल है तो बीजेपी के बांद्रा के अंदर अगर कहीं भी इतना बड़ा अस्पताल है तो बीजेपी के नेताओं की अगर तबीयत खराब हो तो उनको उसी में ले जाया जाए।
बांदा। उसको डराता धमकाता था। तो कुछ लोग अभी सोशल मीडिया पर ऐसे लोग भी आए कह रहे हैं कि घर घर से mukhtar ansari पैदा हो।
तो मैं ये कहना चाहता हूं कि जो उनकी अच्छी चीजें हैं आप उनको एक्सेप्ट करिए, लेकिन जहां उनका वो bahubali वाला रूप है आप उसको नेग्लेक्ट करिए। अच्छी चीजों को अपनाइए और अच्छी चीजें हमेशा अपनानी चाहिए।
mukhtar ansari के मौत के मामले में जिस तरह से सरकार पर लगातार सवाल उठ रहे हैं, आपकी क्या राय है? आप जो है लगातार मुद्दों पर बोलते रहते हैं।
देखिए, सीधे तौर पर पूरे देश के अंदर पता है कि उत्तर प्रदेश के अंदर जंगल राज चल रहा है और ये जंगल राज कोई आज का नहीं, ये योगी सरकार जब से उत्तर प्रदेश के अंदर आई है तब से इस जंगल राज की शुरुआत हो गई। कभी बेटियों के साथ दुष्कर्म होता है, कभी आपने देखा कि बेटियों की इज्जत लूटी जाती है, तो कभी उत्तर प्रदेश की जेलों के अंदर टंकी से एक बच्चा आत्महत्या कर लेता है, आपने सबने देखा। एक व्यक्ति टंकी से आत्महत्या कर लेता है तो लोग हैरान हो जाते हैं कि आखिर पुलिस की कस्टडी में कैसे डेथ हो गई, ये सबसे बड़ा सवाल है। तो mukhtar ansari कोई पहला मामला नहीं है उत्तर प्रदेश का, इससे पहले भी कई वाक्य हैं जो उत्तर प्रदेश की शासन प्रशासन व्यवस्था के ऊपर सवाल खड़े करते हैं। बेफजूल में लोगों के घर पर बुलडोजर चलाना, लोगों के घर पर अतिक्रमण बता के उनको घर को बुलडोजर से चला देना। उत्तर प्रदेश के कानपुर की घटना, जब एक और बुलडोजर चल रहा है और वहीं दूसरी ओर मां और बेटी आग के अंदर जल के झुलस के मर गई, लेकिन तब भी बाबा जी ने कोई कार्रवाई नहीं करी, बाबा जी कुछ नहीं बोले। इस देश के अंदर जो आप कहते हैं कार्रवाइयों का, सबको पता है कि कैसी कार्रवाई हुई। अतीक अहमद, आपको नाम याद होगा, अतीक अहमद के जो मर्डर में जो बंदूक इस्तेमाल हुई थी, आज तक नहीं पता चला कि वो इतनी महंगी बंदूक कहां से खरीदी उन्होंने, क्या इंक्वायरी में हुआ। तो उत्तर प्रदेश की शासन व्यवस्था, उत्तर प्रदेश की सरकार और उत्तर प्रदेश के प्रशासन पे ना तो देश के लोग भरोसा करते थे और ना भरोसा करेंगे कभी भी, क्योंकि उत्तर प्रदेश में जब से योगी जी आए हैं तब से कोई भी वहां की शासन व्यवस्था और प्रशासन पे जो है भरोसा नहीं करता है।
योगी सरकार पर इसलिए भी सवाल उठ रहा है अतीक के बाद मुख्तार, क्योंकि लोग सोशल मीडिया पे कहीं न कहीं लिख रहे थे इस बात को, लेकिन अब जो सोशल मीडिया पर एक चर्चा है कि अब आजम खान की बारी है, इसको किस तरीके से आप देख रहे हैं?
जी एक बात आप मुझे बताइए, मैं तो कहता हूं कि नरेंद्र मोदी सरकार को ऑफिशियली अपने ट्विटर हैंडल से एक बात लिख देनी चाहिए कि भारत में अब लोकतंत्र नहीं बचा है। भारत में लोकतंत्र की हत्या हमने कर दी है और भारत देश में सिर्फ और सिर्फ डिक्टेटरशिप यानी तानाशाही बची है। ये बात बीजेपी को अब लिख देनी चाहिए। ऐसा मैं क्यों और किस लिए कह रहा हूं? क्योंकि जिस देश के अंदर लोगों को बोलने की आज़ादी ना हो, अभिव्यक्ति की आज़ादी ना हो, सरकार के खिलाफ कोई बोले तो उठाकर जेल में डाल दिया जाता है। देश में जगह जगह धारा 144 लगा दी जाती है। आपको पता होगा कि अभी मुख़्तार अंसारी साहब के जनाजे में लाखों की पब्लिक पहुंची, वहां पर डीएम साहब का क्या रवैया था आप सभी को पता है, आपने देखी होगी, वीडियो भी बहुत तेजी से वायरल हुई। मैं पूछना चाहता हूं कि इस देश का कॉन्स्टिट्यूशन हमें राइट देता है कि हम किसी के जनाजे में किसी से पूछ कर नहीं जाएंगे। और दूसरी बात, कोई कोविड जैसी स्थिति तो है नहीं कि जनाजे में चार ही लोग जाएंगे, समझ रहे हैं ना आप, कोई कोविड जैसी स्थिति तो है नहीं, कोई प्रोटोकॉल की तो स्थिति है नहीं।
लेकिन उन्होंने धारा 144 का हवाला दिया था।
मैं आपको बता रहा हूं। तो दूसरी बात यह है कि धारा 144 ऐसी जगह पर लगाना साफ-साफ हमारे मौलिक अधिकारों का हनन है और अगर इसमें कोई केस दर्ज हो जाए तो निश्चित तौर पर डीएम साहिबा के ऊपर कार्रवाई भी होगी, ये बात मैं दावे से कहता हूं, क्योंकि ये हमारे मौलिक अधिकार का हनन है। लेकिन इस देश के अंदर कोई भी व्यक्ति, कोई भी न्यूज़ चैनल, सबसे बड़ी बात तो मैं आज धन्यवाद करता हूं आप जैसे लोगों का कि आप जैसे लोगों के माध्यम से आवाज़ जो है वो सरकार के कानों तक पहुंचती है, वरना इस देश के अंदर मीडिया तो इतनी बिकाऊ हो गई है कि रूबिका लियाकत का तो आपने बयान सुन ही लिया होगा। रूबिका लियाकत बोलती हैं कि मेरे प्रधानमंत्री को डिफेंड करने से मुझे कोई नहीं रोक सकता। आपको रोक कौन रहा है? आपको आप ही के समाज के लोग नहीं देखते और सबको पता है कि आप डिफेंड नहीं करेंगे तो कौन करेगा। आप ही ने तो इस देश के अंदर बीजेपी से पैसा किसने ले रखा है? इस देश की मीडिया को बीजेपी ने बिल्कुल अपने हाथ में कस रखा है। आप ये याद रखिए कि इस देश के अंदर तमाम मीडिया के चैनल सिर्फ और सिर्फ बीजेपी को दिखाएंगे। और मैं बीजेपी से कहना चाहता हूं कि अपने पैनलिस्ट को भेजना बंद कर दें, क्योंकि पत्रकार पूरा बीजेपी का है तो पैनलिस्ट को भेजने की जरूरत ही नहीं है। आजकल तो संबित पात्रा भी इसीलिए कम नजर आते हैं क्योंकि उनको पता है कि मैं जाऊं या नहीं जाऊं, मेरा पत्रकार तो वहां पर मौजूद है। पत्रकार इस देश की स्थिति को दिखाने का काम करता था, दर्शाने का काम करता था।
अच्छा, सोशल mukhtar ansari को लेकर के सोशल मीडिया पर एक चीज चल रही, कुछ लोग मसीहा बता रहे हैं, कुछ लोग माफिया, तो मोहित शर्मा क्या देखते हैं, कौन सा रूप देख रहे हैं?
देखिए, एक बात आप मुझे बताइए, माफिया तो मैं नहीं समझता हूं क्योंकि माफिया के जनाजे में लाखों करोड़ों की पब्लिक तो आती नहीं है। मसीहा ही थे जो जब उनके जनाजे में इतने सारे लोग पहुंचे, मिट्टी देने के लिए लाखों की संख्या में लोग पहुंचे। लोगों की उम्मीद थी कि एक बार mukhtar ansari को हम आखिरी बार उनका चेहरा देख लें या उनके जो जनाजा है उसको हम कंधा एक बार दे दें, तो निश्चित तौर पर ऐसा आदमी गुंडा तो हो नहीं सकता, मसीहा ही था। दूसरी बात यह कि जिसके परिवार से स्वतंत्रता सेनानी हो, जिसके परिवार से पॉलिटिक्स के अंदर भी लोग रहे हों, और ऐसे व्यक्ति की छवि को। दूसरी बात, सबसे बड़ा सवाल यह है कि mukhtar ansari क्या थे, क्या है और क्या नहीं थे, इस बात पे चर्चा का विषय नहीं है। विषय इस बात का है कि जब एक व्यक्ति न्यायपालिका को लेटर लिख रहा है और कह रहा है कि मुझे स्लो पॉइजन दिया जा रहा है और मेरे को कुछ ऐसा खिलाया गया जिसके बाद मेरी पूरी बॉडी के अंदर पेन हो गया और मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरी डेथ हो जाएगी, और उसके बाद भी उस पर कोई कार्रवाई नहीं होती। और सबसे बड़ी बात, जब mukhtar ansari की तबीयत खराब होती है तो उनको बांद्रा जेल में क्यों, बांद्रा हॉस्पिटल में क्यों ले जाया जाता है? आप मुझे ये बताइए ना, क्यों उनको लखनऊ नहीं लाया जाता, जबकि लखनऊ बड़े अस्पताल लखनऊ में है, अगर लखनऊ नहीं होता तो फिर दिल्ली लाया जाया जाता है। मैं पूछना चाहता हूं, अगर बांद्रा के अंदर इतना ही बड़ा अस्पताल है तो बीजेपी के बांदा के अंदर अगर कहीं भी इतना बड़ा अस्पताल है तो बीजेपी के नेताओं की अगर तबीयत खराब हो तो उनको उसी में ले जाया जाए।
बांदा।
आप मुझे बताइए ना, किसी भी नेता की तबीयत खराब होती है मेदांता में लाया जाता है, एम्स में लाया जाता है, मैक्स में लाया जाता है, लेकिन mukhtar ansari साहब को बा-, बांदा में ले जाया गया। क्यों उनको यहाँ क्यों नहीं लाया गया, लखनऊ क्यों नहीं लाया गया? बांदा में तो बड़ा हॉस्पिटल कोई है ही नहीं, बड़ा हॉस्पिटल तो लखनऊ के अंदर ही है। तो ये सीधे तौर पर मुझे ऐसा लगता है कि एक सोची समझी साजिश, या आप इसको षड्यंत्र कह सकते हैं। ये तो जब पता चलेगा।
मोहित जी, कुछ कृष्णानंद राय के जो हत्याकांड का आपने सुना ही होगा, किस तरह परिवार जो है mukhtar ansari के जो है आ, मरने के बाद जो है मौत के बाद जो है दर्शन पूजन करने जाता है।
जी
तो पड़ोसी भी कुछ वीडियो सामने आए जिसमें बता रहे थे mukhtar ansari जो है सबको डरा धमका कर रखता था, कोई उसके खिलाफ जो है बोलने की कोशिश करता था उसको डराता धमकाता था। तो कुछ लोग अभी सोशल मीडिया पर ऐसे लोग भी आए कह रहे हैं कि घर घर से mukhtar ansari पैदा होगा। तो आप क्या देखते हैं, क्या माफिया का पैदा होना जरूरी है?
नहीं, मैं ये समझता हूँ कि ऐसा तो है नहीं कि एक आदमी में सारी चीज़ें गलत ही होती हैं, अच्छी भी चीज़ें होती हैं। mukhtar ansari ने लोगों के लिए अच्छा भी किया, तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि उनकी अच्छी चीज़ों को एक्सेप्ट करें और बुरी चीज़ों को उनकी नेगलेक्ट करें। और आपने बात करी कृष्णानंद राय की, तो मैं बता दूं हाल ही में उनके परिवार में कुछ समय पहले एक शादी थी, जिस शादी में mukhtar ansari के बड़े भाई साहब वहां पर पहुंचे थे, शादी में शिरकत करी थी उन्होंने। तो जो चीज़ें थी वो समय के साथ साथ बदल जाती हैं, समय के साथ साथ हर घाव जो है वो भर भी जाता है। दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि उनकी और उनके परिवार की क्या दुश्मनी थी और क्या प्यार था, क्या स्नेह, ये आपको और हमें नहीं पता, ये वो उनके आपस की रंजिश है, ठीक है। अब आप इसको या फिर ये कह दें कि पूरे देश की लड़ाई, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। दूसरी बात ये कि एक व्यक्ति, अब आप भी किसी ना किसी के लिए गलत होंगे, ये तो है नहीं कि सभी के लिए गलत है, तो एक व्यक्ति किसी के लिए, एक के लिए गलत हो सकता है और बहुत सारे लोगों के लिए अच्छा भी हो सकता है। तो mukhtar ansari भले ही कृष्णानंद राय के परिवार के लिए गलत हो सकते हैं, लेकिन बाकी लोगों के लिए अच्छे भी हैं और बहुत सारे लोग उनको मानते भी हैं। बहुत सारे लोगों का घर का चूल्हा mukhtar ansari से चलता था, तो उनके लिए आप क्या कहेंगे जरा ये बताइए ना। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो उनकी अच्छी चीजें हैं आप उनको एक्सेप्ट करिए, लेकिन जहां उनका वो bahubali वाला रूप है आप उसको नेग्लेक्ट करिए, अच्छी चीजों को अपनाइए और अच्छी चीजें हमेशा अपनानी चाहिए।
ये रॉबिन हुड वाला जो कॉन्सेप्ट है, पहले लोगों को मारो लूटो, फिर गरीबों में जो है अपने आसपास के लोगों को लोगों की सेवा करते रहे चुनाव जीतने के लिए, कुछ ऐसा कॉन्सेप्ट आपको नहीं लग रहा है कि?
नहीं तो ये कॉन्सेप्ट को तो नरेंद्र मोदी जी ने बदल दिया है, नरेंद्र मोदी जी ने बदल दिया है। अब नरेंद्र मोदी जी इसका उल्टा कर रहे हैं। नरेंद्र मोदी जी गरीबों को लूट रहे हैं, mukhtar ansari अमीरों को लूट के गरीबों का भला करता था, नरेंद्र मोदी जी इसका उल्टा कर रहे हैं और उनकी भाजपा भी। भाजपा क्या कर रही है? भाजपा गरीबों को लूट रही है और आपके बच्चों के हक का पैसा और उनका पेट काट के अंबानी और अडानी का पेट भरने का काम कर रही है। ये बीजेपी कर रही है। एक व्यक्ति जो आपकी उत्तर प्रदेश से आता है, आप तो बखूबी जानते होंगे, उनका नाम है अखिलेश यादव।
ठीक है, अखिलेश यादव जो कि उत्तर प्रदेश के एक्स सीएम भी रहे हैं, वो अखिलेश यादव की हार का कारण पता है क्या रहा? अखिलेश यादव की हार का कारण ये रहा कि अखिलेश यादव ने बच्चियों के हाथ में लैपटॉप थमाने का काम किया और बीजेपी ने लोगों को हिंदू और मुसलमान के नाम पर लड़ाया। तो आप ये सोच लीजिए कि इन लोगों की सोच कैसी है। ये हिंदू मुसलमान के नाम पर नौजवानों को उलझाना चाहते हैं और एक व्यक्ति जो खुद ये जानता है कि मेरे बच्चे विदेश में पढ़ रहे हैं और वो पूरे उत्तर प्रदेश के बच्चों को पढ़ाना जानता है, वो अखिलेश यादव है, जिसको उत्तर प्रदेश की जनता ने नकार दिया।
लोकसभा चुनाव का जो है बिगुल बच चुका है। आप कह रहे हैं कि अखिलेश यादव ने लैपटॉप, लेकिन बीजेपी सरकार भी तो दावा कर रही, काम कर रही, जैसे किसान सम्मान निधि दे रही, पाँच किलो राशन दे रही है, गैस सिलेंडर का फ्री में दे रही, उसने राम मंदिर बनवा दिए, धारा तीन सौ सत्तर हट, वो कहती है कि धारा तीन सौ सत्तर किसी में औकात नहीं थी जो हटवा लेता, राम मंदिर में किसी में औकात नहीं थी जो राम मंदिर बनवा लेता,
पहले मुझे इस सवाल जी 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 मैं भी आपसे कह रहा हूं किसी में औकात है मुझसे एक एक टॉपिक पे इन पर चर्चा कर ले, आप ही को देता हूं पहला चैलेंज। चलिए शुरुआत करते हैं आपके पहले टॉपिक पर, राम मंदिर से। राम मंदिर बीजेपी ने बनवाया? सबके सामने ओपन चैलेंज दीजिए कि नरेंद्र मोदी जी ने सुप्रीम कोर्ट को खरीदा, कहिए कहिए ना, फिर मैं मानूंगा कि मोदी जी ने बनाया राम मंदिर।
लेकिन बीजेपी समर्थक मानते नहीं।
अरे बीजेपी समर्थक तो गोबर को च्यवनप्राश समझ के खा जाएंगे तो पूरा देश खा जाएगा क्या? अपना माइंड है ना, अपने माइंड का यूज करके आप जवाब दीजिए पहले सवाल का। है आप पे? मैं तो ओपन चैलेंज देता हूं देश के तमाम लोगों को, अरे कोई तो आए मेरे सामने जो बहस कर सके।
अखिलेश अखिलेश यादव तो खुद ही इस, इस बात को मान चुके थे, क्योंकि जब अखिलेश यादव को न्योता मिला, सुनिए सुनिए, जब अखिलेश यादव को न्योता मिलता है वहां पर तो अखिलेश यादव जाते नहीं, कहते हैं ये कि जो है बीजेपी का इवेंट है, प्राण प्रतिष्ठा भगवान श्री राम के रामलला में नहीं पहुंचते हैं।
आप किसी और पे मत जाइए, आप इस देश के भाई पहली बात ये कि नरेंद्र मोदी जी की भाजपा के घर में किसी की बहन बेटी की शादी थी जो राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा का इन्विटेशन बांट रहे थे? राम मंदिर का इन्विटेशन बांटा जाएगा क्या? अगर आपके घर में शादी है तो आप इन्विटेशन बांटिए। राम तो सबके हैं, राम तो सबके हैं, जो भारत में रहता है और भारत की धरती से बाहर रहता है, सबके राम हैं। राम ना हिंदू के हैं, ना मुसलमान के, ना सिख के, ना ईसाई के हैं, राम सबके हैं। जो राम को श्रद्धा से मानता है, राम सबके हैं। राम कोई भाजपा के नहीं है, बीजेपी का कॉपीराइट नहीं है राम के ऊपर। जो आप कह रहे हैं कि राम जो प्राण प्रतिष्ठा के वो इन निमंत्रण बांट रहे थे। दूसरे सवाल पे आ जाते हैं। दूसरा आपका सवाल कि आपने कहा कि जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 नरेंद्र मोदी जी ने हटाया। एक बात कही गई थी कि कश्मीर में प्लॉट लिया गया, तीन ऐसे लोगों का नाम बताइए जिन्होंने कश्मीर में प्लॉट लिया हो, वरना मैं आपको दस ऐसे लोगों का नाम गिनाता हूं जिन्होंने आर्टिकल 370 हटने के बाद भी जम्मू कश्मीर को छोड़ने का काम किया। जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाने का सिर्फ और सिर्फ एकमात्र मकसद बीजेपी का यह था कि अंबानी और अडानी को वहां स्टैब्लिश किया जाए, उनकी फैक्ट्री, उनकी इंडस्ट्रीज को वहां पर स्टैब्लिश किया जाए और उनके बिजनेस को वहां पर भी बढ़ाया जाए, इसलिए आर्टिकल 370 वहां पर हटाया गया। अब आपके तीसरे सवाल पर आ जाते हैं। तीसरा सवाल आपका क्या था कि मोदी जी पांच किलो राशन दे रहे हैं, मोदी जी चाय बेचकर या किसी फैक्ट्री में दिहाड़ी कर रहे हैं?
मुझे बताइए ना, या कहीं अमित शाह जी कहीं बेलदारी कर रहे हैं?
या कोई भी सरकार कोई भी सरकार कोई योजना का लाभ देती हो तो जनता के पैसे से ही देती, जनता के टैक्स से ही देती है।
जनता के टैक्स से देती है ना, तो ये क्यों कह रहे हैं कि मोदी जी पांच किलो राशन दे रहे हैं? पहले राशन नहीं मिलता था।
तो आपने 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 कहा अखिलेश यादव ने लैपटॉप बांटा, क्या अखिलेश यादव जो है अपने घर से दिए?
मैं नहीं नहीं तो आप नहीं नहीं अपने घर से नहीं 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 मेरी बात सुनिए, दोहरा मापदंड नहीं, मैंने लैपटॉप की बात करी है, शिक्षा की बात करी है।
क्या क्या दोहरा मापदंड है मोहित? हम्म
शिक्षा कोई भी सरकार अपनी जेब से नहीं देती, कोई भी चीज है वो हमारे पैसे दी जाती है। तो अखिलेश यादव ने यह कहा कि मैं लैपटॉप बांट रहा हूं। मैंने क्या बोला, मैंने नहीं नहीं नहीं
तो क्या क्यों क्यों अपने मैनिफेस्टो में कहते नहीं, अपने प्रचार में कहते नहीं, कहीं जाते हैं कि हम मैंने लैपटॉप बांटा, मैंने युवाओं को लैपटॉप बांटा, ये ये हाँ
मुझे आप ये बता दो, मेरे को आप ये बता दो, मैं आपसे ही पूछ रहा हूं, मेरे को आप इस सवाल का जवाब दे दो, उत्तर प्रदेश में कितने साल हो गए बीजेपी सरकार को?
मतलब सात आठ साल।
सात आठ साल। इन सात आठ साल में आप तो रिपोर्टिंग करते हैं, यूपी में रिपोर्टिंग करते हैं, यूपी के ऐसे दो जिलों का नाम बताइए जहां पर बीजेपी ने लैपटॉप, कलम, पेंसिल, किताब बांटा हो, बताओ।
मेधावी छात्रों को देती है बीजेपी,
मेधावी छात्र ही हैं पढ़ने के लिए, और बच्चे पढ़ने के लिए नहीं है, मेधावी छात्र ही पढ़ने के लिए। मेधावी छात्रों को स्कॉलरशिप कहाँ नहीं मिलती, कहाँ नहीं मिलती? चलिए मुझे बताइए, हर जगह स्कॉलरशिप अवेलेबल है। मैं आपसे ये पूछ रहा हूं,
मोबाइल मोबाइल भी बीजेपी सरकार बांट रही है।
बीजेपी का एडवर्टाइजमेंट वाला मोबाइल देखा है आपने, यूज किया एक बार भी? वो मोबाइल कैसा है? जैसे थर्ड क्लास बीजेपी वैसे ही थर्ड क्लास मोबाइल, मैंने देखा है उसको अच्छी तरीके से, और उसमें वॉलपेपर भी मोदी जी का है, ब्रांडिंग।
लोकसभा चुनाव अंतिम सवाल पे आते हैं।
अच्छा मुझे बताओ, अखिलेश यादव ने लैपटॉप बांटे, कहीं पे अखिलेश यादव का फोटो था? क्योंकि अखिलेश यादव ने वो लैपटॉप नहीं बांटे, वो बांटे योगी यूपी की सरकार ने, वो यूपी की सरकार जिस यूपी की सरकार को जनता ने चुना।
अखिलेश मो, मोहित जी रोकना चाहेंगे, आपने जब लैपटॉप देखा होगा तो उसमें जो सॉफ्टवेयर में अपडेट था सिर्फ अखिलेश और मुलायम की फोटो थी, आपने देखा था कि नहीं?
जी हम्म हाँ, तो अभी क्या है?
हाँ, तो फिर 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 दिक्कत क्या है?
अभी भी तो मोदी और योगी की है। परिवर्तन क्या हुआ? मैं यही तो कह रहा हूं, परिवर्तन क्या हुआ? जो आपने इनकी जगह इनको लाए, परिवर्तन क्या हुआ? और आप जो कह रहे हैं अस्सी करोड़ लोग जनता, आज इस देश की स्थिति मोदी सरकार ने बना दी, मेरे घर का डेटा नहीं है। आपको अंत में बताना चाहूंगा कि अस्सी करोड़ जनता मोदी के राशन के ऊपर जिंदा है। एक राशन की कॉस्ट आती है पांच किलो राशन की सौ से डेढ़ सौ रुपए। अब आप ये सोच लो, अस्सी करोड़ जनता जब सौ से डेढ़ सौ रुपए का राशन नहीं खरीद सकती तो अपने बच्चों को बेहतर शिक्षा और अपने बच्चों का इलाज कहां से कराएगी?
मोदी जी अंत, अंतिम सवाल लेंगे मोहित जी।
जी
मोदी जी कह रहे हैं चार सौ पार, क्या कहेंगे? इंडिया गठबंधन फेल हो जाएगा?
देखिए, मैं आपको बता दूं, नरेंद्र मोदी सरकार चार सौ पार निश्चित तौर पर आ सकती है। एक ऐसी चीज है जिसका नाम लेने से भी अभी मना कर दिया गया, चैनलों पर कार्रवाई हो रही है, इसलिए आपके चैनल पर नाम नहीं लूंगा, लेकिन सबको पता है डब्बे में ही सारा डब्बा गुल है, ये बात आप याद रखिए। तो उसकी बदौलत चार सौ क्या, आप विपक्ष को एक सीट भी नहीं लाने दे सकते, ये मैं दावे से कह रहा हूं, क्योंकि आप बिना धांधली के एक छोटा सा मेयर का चुनाव नहीं जीत सकते, तो आपकी औकात एमपी का इलेक्शन जीतने की सबको पता है। बेईमानी के दम पर बीजेपी सरकार बनाती है, पूरा देश देख रहा है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।